मायवती की पार्टी बीएसपी यूपी में नई सांसे तलाश रही है लेकिन कोई न कोई ऐसा बखेडा खड़ा हो जाता है कि पार्टी दो कदम आगे चलकर चार कदम पीछे लोट जाती है अब बीएसपी को जटका दिया है पार्टी के ही पुराने नेता दिलीप रावत में जिनकी जड़े बीएसपी से ही जुड़ी हुई है रावत के पिता भी बीएसपी में ही थे लेकिन अब रावत में अपनी पतनी हेमलता रावत के साथ पार्टी छोड़ दी है हेमलता जिला पंचायत सदस्य है, पार्टी को अलविदा कहने के बाद दलीप रावत ने पार्टी सुप्रीमो मायवती पर गंभीर आरोप लगाए है रावत का आरोप है कि मायवती सिर्फ पैसा देखती है, उन्हें कैडर से कोई मतलब नहीं होता जो पैसा देता है उसी को टिकेट देती है, रावत ने ये भी कहा कि मायवती को जो पैसे वसूल कर देता है, वही पार्टी का सर्वमान्यन नेता होता है अब इससे सुनकर तो यही कहा जा सकता है कि मायवती खुद अपनी ही पार्टी का सौदा कर रही है